होली की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। आपके जीवन में ये होली ढेर सारी खुशियाँ और उमंग, अच्छा स्वास्थ्य लेकर आए। तो आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. होली के एक दिन पहले रात के वक्त होली का दहन किया जाता है और होली का जो पर्व है, रंगों का पर्व है, उत्साह का पर्व है। हिंदू धर्म में एक ऐसा ये पर्व है जो सिर्फ खुशियों को पाने का है। इसमें ना कोई फास्टिंग होता है ना कुछ होता है, बस खाइए पीजिए और मस्ती कीजिए। एक दूसरे को रंग अबीर लगाकर तमाम जो गिले शिकवे हैं उसको दूर करते हैं, गीत गाते हैं, नाचते गाते हैं, घर घर जाकर रंग लगाया जाता है और माना जाता है कि पुरानी कटुता को भूल कर लोग गले मिलते हैं। तो एक दूसरे को रंगने, गाने बजाने का जो चीज़ें हैं वो कम से कम दोपहर तक चलता है। फिर स्नान वगैरह करके शाम के वक्त एक दूसरे से घर मिलने जाते हैं, गिफ्ट्स लेकर जाते हैं, मिठाइयाँ खाते हैं, खिलाते हैं। लेकिन होलिका दहन के दिन कुछ खास उपाय करने से धन की प्राप्ति होती है। तो धन की प्राप्ति के लिए होलिका दहन के दिन अग्नि की परिक्रमा करते हुए आग में सात बार परिक्रमा कीजिए और आग में चना, मटर, गेहूं, अलसी, ये चीज़ें उस अग्नि में डाला जाता है, जो धन प्राप्ति के लिए सबसे खास उपाय माना जाता है। तो होली की रात पीपल के पेड़ के नीचे नीचे भी दिया जलाने का विधान है और पीपल के पेड़ की परिक्रमा करने से होली की रात आपके जीवन की समस्या दूर होती है, खासकर धन की। तो धन की मुश्किलों को दूर करने के लिए होलिका दहन में आपको अनाज डालने हैं और पीपल के पेड़ की परिक्रमा करना है। अब माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए होलिका दहन के वक्त एक छोटा सा काम करें। सरसों के कुछ दाने अग्नि में समर्पित कर दें, माँ लक्ष्मी का ध्यान करें, उनका आशीर्वाद से धन बढ़ता चला जाएगा। कई बार होता है पैसा टिकता ही नहीं, आप कितना भी प्रयास कर लो पैसे नहीं टिकते। तब एक छोटा सा काम किया जाता है होलिका दहन के दिन। अगर आपको भी लगे कि पैसा नहीं टिकता, आता नहीं, या फिर कहीं पैसा फंसा हुआ है, किसी किसी ने ले लिया वो नहीं दे रहा, तब होलिका दहन के दिन परिक्रमा करते हुए ग्यारह गोमती चक्र हाथ में लेकर जलती हुई होलिका में डाल दें। ग्यारह परिक्रमा और ग्यारह गोमती चक्र, हर एक परिक्रमा में एक गोमती चक्र डालिए, प्रार्थना कीजिए। इसके बाद एक सफ़ेद कागज़ पर आप जो व्यक्ति आपका धन ले लिया है उसका नाम लाल चंदन से लिखिए और फिर आप वहीं पर एक गोमती चक्र उस कागज़ पे रख दें और गड्ढा खोद कर दबा दें। धन भी आएगा, फंसा हुआ रुका हुआ धन भी जो आपका है अटका हुआ वो भी मिल जाएगा और धन प्राप्ति के योग बनेंगे। कई बार क्या होता है, जीवन में अज्ञात बाधाएं, अज्ञात भय बहुत सताती हैं।
यानी अनजाना सा डर, कई बार सच का भी डर होता है। आप चाहते हैं उन डर से, उन मुश्किलों से आप बाहर आ जाएँ, तो एक छोटा सा काम कीजिएगा। आपको चाहिए होगा एक सूखा नारियल का गोला, ये आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो सूखा नारियल का गोला ले लें। अब काला तिल और पीली सरसों सब कुछ एक साथ ले लें। अब आप अपने सर से सात बार उतार लें और जलती होलिका में डाल दें। तमाम बाधाओं से, परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। होलिका दहन के दूसरे दिन एक छोटा सा काम किया जाता है, होलिका की राख लाया जाता है और राख को लाकर उसमें थोड़ी सी पीली सरसों और नमक मिलाकर रख लें। किसी भी तरह का तांत्रिक क्रिया आपके ऊपर असर नहीं करेगा, कोई आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। कई बार होता है शत्रु विरोधी बहुत परेशान करते हैं, आप मुश्किल में पड़ जाते हैं, आपको बाहर निकलने के रास्ते ही नहीं दिखते। तब एक छोटा सा काम कीजिएगा, अगर शत्रु विरोधी ज़्यादा परेशान करें तब होलिका दहन के समय सात गोमती चक्र लेकर भगवान से प्रार्थना करें कि आपके जीवन में कोई शत्रु बाधा ना डाले और फिर गोमती चक्र को जलती हुई होलिका में डाल दें। शत्रु विरोधी चाह कर भी आपको परेशान नहीं करेंगे। कई बार होता है ना, लोग टोने टोटके करते हैं हानि पहुंचाने के लिए। अगर आपको भी लगता है किसी ने आपके ऊपर कुछ कर दिया है, तंत्र मंत्र जादू टोना, तब एक छोटा सा काम कीजिएगा। जहाँ पर होली की रात होलिका दहन होगी उस जगह पर एक गड्ढा खोद लें, उसमें ग्यारह कौड़ी दबा दें। अगले दिन कौड़ियों को निकाल कर, यानी होलिका दहन के पहले ये काम करना है और वहाँ पर जहाँ पे दहन होगा वहीं पे, जब अगले दिन सब कुछ शांत हो जाए तब वहाँ से आप कौड़ी निकाल कर ले आइए और घर का, अपने घर की थोड़ी सी मिट्टी ले लें। अब ब्लू कलर यानी नीले कप, कपड़े में ये आपके घर की मिट्टी और ये जो होलिका में जो जली है थोड़ी सी कौड़ियाँ, उसको आप एक साथ बांध कर किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। जो भी किसी ने तंत्र मंत्र किया होगा ना, वो नष्ट हो जाएगा, या आप चाहें तो पीपल के नीचे गड्ढा करके डाल दें। कई बार होता है कि आपके जीवन में बहुत परेशानियां हैं, तब एक छोटा सा काम कीजिएगा, एक टोटका है। होली की रात ग्यारह से एक के बीच एक नींबू ले लें, अपने सर से तीन बार उल्टा वार लें। अब इसको लेकर आप चाहें तो घर में ही इसको चार टुकड़े कर लीजिएगा, लेकर जाइए चौराहे पर जाइए, आपका फेस पूरब दिशा में होगा और फिर चारों टुकड़ों को चारों दिशाओं में फेंक दें और वापस आ जाएं, पीछे मुड़कर मत देखिएगा।
अगर राहु केतु परेशान करे, अगर राहु बिगड़ जाए ना तो आकस्मिक समस्याएँ बाधाएँ देता है। अगर राहु केतु परेशान करे तो एक छोटा सा काम करें, एक नारियल का गोला ले आए, सूखा हुआ नारियल का गोला लाइएगा। देखिए होली में नारियल का गोला का बहुत टोटका होता है, आप अपनी सुविधा अनुसार उपाय कीजिएगा। अब इस नारियल के गोले में अलसी या अलसी का तेल जो भी आपके पास है वो भर दें, थोड़ा सा उसी में गुड़ डाल दें, गोले को हल्का सा काट के उसमें भर दीजिएगा और फिर इसको जलती हुई होलिका में डाल दें। राहु का बुरा प्रभाव समाप्त हो जाएगा और चाह कर भी राहु आपका बुरा नहीं कर पाएगा। कई बार होता है धन की बहुत मुश्किलें परेशान करती हैं, बहुत ज़्यादा, तो होलिका दहन के रात में धन हानि से बचने के लिए अपने घर के मुख्य दरवाजे पर थोड़ा सा अबीर गुलाल होता है ना, तो गुलाल छिड़क दें, किसी भी कलर का गुलाल हो कोई दिक्कत नहीं है। अब घर के मुख्य दरवाजे के बाहर दो मुखी दीपक जलाइए। दीपक जलाने के समय धन हानि ना हो इसके लिए प्रार्थना कीजिए कि भगवान खूब धन दीजिए, लॉस ना हो। और जब दीपक शांत हो जाए तब होलिका दहन की जो अग्नि है वहाँ पे दीपक डाल दीजिए, धन हानि नहीं होगी, बंद हो जाएगी। अब चाहते हैं कि घर में खूब सब सुख समृद्धि आए, तब ऐसे में आपके घर के जितने भी लोग हैं होलिका दहन में एक छोटा सा काम कीजिए, एक पान का पत्ता ले लें, उस पर दो लौंग घी में भिगो कर रखिए और इसके साथ ही एक बतासा भी रख दें, लौंग और बतासा पान के पत्ते पर, और ले जाकर होली की होलिका की ग्यारह बार परिक्रमा करके उसमें डाल दें। जीवन में कष्ट जो है ना वो समाप्त होंगे। अब एक छोटा सा प्रयोग जो शिव जी के मंदिर में किया जाता है, तो अगर आपके नौकरी और व्यापार में उन्नति नहीं हो रही है, लगातार हानि हो रही है, तब एक छोटा सा काम कीजिएगा। वैसे तो दो काम करने हैं आपको। पहला, सूखी हुई लाल मिर्च कम से कम पाँच ले लें, अपने सर से तीन बार या पाँच बार उल्टा वार लें। घर से बाहर निकलकर कहीं भी साइड में मिट्टी में हल्का सा गड्ढा करके उसमें दबा दें और मिट्टी ढक दें। पीछे मुड़कर मत देखिएगा, घर चले आएँ। बहुत सारी परेशानियां एक बार में ही समाप्त हो जाएगी। यहाँ तक कि तंत्र मंत्र, जादू टोना टोटका, किसी की बद्दुआ, शत्रु, यहाँ तक कि धन की परेशानी सब समाप्त होंगे। अब एक छोटा सा काम, होली की रात, रात मतलब अंधेरा होने के बाद शिव जी के मंदिर में जाएं और 21 गोमती चक्र हाथ में लेकर आप शिवलिंग पर अर्पित कर दें। आपका बिजनेस में फ़ायदा होने लगेगा। और एक बात याद रखिए, होलिका दहन की राख अगले दिन अपने घर जरूर लाइएगा, लाकर रखिए। नित्य दिन आप तिलक भी उसका कर सकते हैं, संभाल के रखिए, राई और नमक मिलाकर, कभी कष्ट नहीं होगा। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।